दोस्तों, क्या आप अपने लीवर को डिटॉक्सीफाई करना चाहते हैं? साथ ही साथ चाहते हैं कि आपकी किडनी भी स्वस्थ रहे, तो आज की वीडियो है आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक ड्रिंक बनाकर दिखाऊंगी जिसका प्रयोग करके आप अपने लीवर को स्वस्थ बना सकते हैं, किडनी को हेल्दी बना सकते हैं। यानी लीवर और किडनी में से जो भी अवांछनीय पदार्थ होते हैं वो बाहर निकाल सकते हैं आप इस ड्रिंक के प्रयोग से। और साथ ही साथ दोस्तों, आपको मोटापे की समस्या है उसमें भी ये राहत का काम करेगा। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आए हैं जो आपके cold कफ को काट के रख देगा चाकू की तरह और आपका गला सही होगा। साथ में दोस्तों आपकी किडनी भी स्वस्थ होगी और लीवर के लिए भी ये बढ़िया काम करेगा। दोस्तों, मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी आपको कि लीवर को डिटॉक्सीफाई करना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो भी हम खाते पीते हैं ना, जो चीज़ें भी हम खाते हैं उनसे जो टॉक्सिन्स निकलते हैं, धीरे धीरे क्या होता है हमारे लीवर में वो जमा होने लगती हैं। उसकी वजह से हमें लीवर की बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं, जैसे कि कई बार हमारे अंदर खून नहीं बनता या फिर फैटी लीवर हो जाता है, मोटापा भी बढ़ जाता है और भी बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं हमारे सामने जब हमारा लीवर प्रॉपर रूप से काम नहीं करता। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम आपको लीवर को सही करने का तरीका बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस नुस्खे से आप अपनी किडनी को भी स्वस्थ रख सकते हैं और भी बहुत सारे फ़ायदे होंगे इस नुस्खे से। तो चलिए बनाते हैं आज का नुस्खा। दोस्तों, आज के नुस्खे के लिए आपको चाहिए ये सामान, जैसे कि मैंने लिया है यहाँ पर लौंग ली है, थोड़ा सा हरा धनिया है, ये है सोया की पत्तियां यानी Dill लीव्स, एक सेब लिया है, लहसुन ली है, एक नींबू लिया है और थोड़ा सा अदरक लिया है। तो चलिए बनाते हैं आज का नुस्खा। आज का नुस्खा दोस्तों बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपकी हेल्थ के लिए। दोस्तों, आपको किडनी की समस्या है, किडनी में पथरी हो गई है या लीवर खराब है, भूख अच्छे से नहीं लगती या और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं आपकी बॉडी में, तो आप इस नुस्खे का प्रयोग करें। नुस्खा बनाना बिल्कुल आसान है और नुस्खा हेल्दी भी है, आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम लेते हैं यहाँ पर लहसुन। लहसुन को आपने इस तरह से छीलना है, यानी कि इसका जो ऊपर वाला पार्ट होता है ये छिलका, ये आपने हटा लेना है, यानी लहसुन को आपने पील करके लेना है। तो ये छिल चुकी है। अब क्या करेंगे दोस्तों, आपने इसको ना बिल्कुल साफ कर लेना है और इसको दो हिस्से में डिवाइड कर देते हैं, जैसे कि हम कर रहे हैं। बस आपने ऐसे ही करना है। जो लहसुन होती है दोस्तों, इससे हमें बहुत सारे फायदे मिलते हैं। आप इसका सेवन करके वजन भी घटा सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर है जिनको, वो इसका सेवन कर सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं, दिल के लिए बहुत ही बढ़िया है।
और दमा जिन लोगों को है वो भी इस नुस्खे का सेवन कर सकते हैं। सर्दी जुकाम बुखार को तो ये ऐसे ही ठीक कर देगा एक खुराक में। तो चलिए इस तरह से हमने लहसुन को काट लिया है, जैसे आप देख रहे हैं, बस ऐसे ही हमने इसको काटना है। काट कर दोस्तों आपने क्या करना है, लेनी है यहाँ पर लौंग। 10 से 12 आप लौंग ले लीजिए और लहसुन में इस तरह से लगा लीजिए, जैसे कि मैं लगा रही हूँ, बस इसी तरीके से आपने लगानी है, यानी हर कली में लौंग को लगा देना है। अब आप कहेंगे ये हम क्यों लगा रहे हैं? दोस्तों ये हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि लहसुन और लौंग दोनों एक साथ मिलके हमें काफ़ी फायदे करे, क्योंकि अगर हम दोनों को एक साथ लेते हैं ना दोस्तों, तो इससे हमारे खून में शुगर की मात्रा भी कंट्रोल रहती है और साथ ही साथ इन दोनों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो कि कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने से रोकता है, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को ये बढ़ने नहीं देती दोनों चीज़ें जब हम इनका ऐसे यूज़ करते हैं। लहसुन और लौंग को दोनों को एक साथ ही यूज़ करना चाहिए। दोस्तों यदि आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है तो इसके लिए आप इन दोनों का सेवन कर सकते हैं, लहसुन और लौंग का इस तरीके से। तो इस तरीके से हमने लौंग भी ले ली है और लहसुन भी ले ली है, दोनों को हमने इस तरह से यूज़ करना है। इस तरह यूज़ करके दोस्तों आपकी जो कफ वगैरह की समस्या है वो सही होगी, बहुत ही बढ़िया असर करेगा अगर आप इस तरह से लौंग चुभाकर इसमें रख देंगे। अभी हमने इसका यूज़ नहीं करना है, हमें कम से कम दो घंटे के लिए इसको ऐसे ही रख देना है एक बर्तन में बंद करके। तो इस तरीके से आपने लहसुन का यूज़ करना है। अब चलिए आगे की चीज़ें हम ले लेते हैं। दो घंटे हो चुके हैं, दो घंटे के बाद मैं लहसुन को ले रही हूँ। अब क्या करेंगे दोस्तों, लेते हैं एक सेब। सेब को आपने इस तरह से छीलना है, यानी हमें इसका छिलका चाहिए, अंदर का पार्ट नहीं चाहिए, बस छिलका चाहिए। इसके छिलके में बहुत सारे गुण पाए जाते हैं, जैसे कि दोस्तों आप इससे अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत कर सकते हैं। इसमें विटामिन ए और सी बेहतर तरीके से होता है, तो विटामिन ए और सी होने के कारण ना तो हमें कैल्शियम की कमी होती है और हमारी आंखें भी तेज रहती हैं। दिल के लिए बहुत ही बढ़िया है और डायबिटीज जिन लोगों को है वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप इसके सेवन से मोटापे को भी कम कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा सेब छिल चुका है। सेब छीलने के बाद आपने इसका छिलका लेना है। छिलका दोस्तों आप इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं। ये देखिए ये कट चुका है। अब इस सेब का क्या करना है, इस सेब को दोस्तों आप ऐसे ही खा लें, या तो नुस्खा बनाते वक्त ही खा लें या फिर बाद में खा सकते हैं। इसको भी वेस्ट नहीं करना है, हमने इसको खाना है तो खा लीजिए। तो इस तरीके से सेब का यूज़ करना है आपने। अब लेते हैं एक नींबू। और दोस्तों यहाँ जो भी चीज़ें मैं ले रही हूँ बिल्कुल साफ़ सुथरी करके लेनी है। पहले अच्छे से इन सारी चीज़ों को बेकिंग सोडा के पानी में धोकर कपड़े से साफ़ करके ही इसका यूज़ करना है, क्योंकि कई बार मिट्टी वगैरह लगी रहती है चीज़ों पर तो फिर वो हमारे अंदर चल जाती है। तो इसलिए आपने इनको साफ़ सुथरा बनाकर ही लेना है, क्योंकि यहाँ हम रेमेडी बना रहे हैं, कोई भी रेमेडी हम बना रहे हैं दोस्तों, हमें साफ़ सुथरी चीज़ें ही लेनी चाहिए। तो इस तरीके से नींबू कट चुका है, ऐसे ऐसे पीसीज आप निकाल लें, पतले पतले पीसीज। तो इसको भी हम बाउल में डाल लेते हैं, जहाँ हमने लहसुन और सेब का छिलका डाला है वहीं पर हम नींबू को भी डाल लेते हैं। अब अगली चीज़ लेते हैं। अगली चीज़ हमने क्या लेना है, ये है अदरक। अदरक को भी दोस्तों आपने साफ करके ही लेना है। अदरक हम सारा नहीं लेंगे, हम यहाँ पर लेंगे दो इंच के करीब। अदरक को आपने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। जो अदरक होता है ना, ये भी हमारे cold कफ को सही करता है और जिनका डाइजेशन ख़राब है, खाया पिया अच्छे से नहीं पचता, हाजमा ठीक नहीं है, वो इसका यूज़ कर सकते हैं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं और हमारी बॉडी में कहीं पर भी पेन है उसमें ये राहत दिलाता है। कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। कैंसर के खतरे को भी ये कम करता है। तो कुल मिलाकर दोस्तों जो हम यहाँ पर चीज़ें ले रहे हैं ना, बहुत ही बढ़िया है हमारी हेल्थ के लिए। तो आपने इन सारी चीज़ों को ऐसे लेना है। अदरक कट चुका है छोटे-छोटे पीसेज में, ये भी हम डाल लेते हैं उसी बाउल में। तो ये चीज़ें दोस्तों हो गई है हमारी रेडी। अब आपने क्या करना है, लेना है एक पैन, उसमें ये सारी चीज़ें डाल दें जो हमने अभी सारी ली हैं और ऊपर से एक लीटर पानी डाल दें। पानी भी आपका साफ़ सुथरा ही होना चाहिए। और इस तरह से दोस्तों आपने इसको ढक कर रखना है पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद ही हम इसको उबालेंगे, तब तक सारे आपस में चीज़ें मिल जाएंगी, अच्छे से पानी में गुण आ जाएंगे। अब दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने अब इसको उबाल देना है। गैस पर रख लें उबाल देने के लिए। और उबाल कैसे देना है आपने, सिम गैस करके। सिम गैस पर ही इसको उबाल देंगे ताकि सारे के सारे इन चीज़ों के गुण पानी में आ जाएं। तो इस तरीके से ये उबाल आ रहा है। आपको पाँच से सात मिनट बड़ी ही आसानी से लग जाएंगे इसको उबाल देते हुए। जब इसमें तीन से चार उबाल आ जाए तब आपने दोस्तों गैस को बंद कर देना है। बंद करके दोस्तों आपने इसको ढक कर रख देना है थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। गरम गरम हम नहीं लेंगे इसको, थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेते हैं तभी हम इसका सेवन करेंगे। इसको ढक कर रख देते हैं। अब देखिए दोस्तों दस मिनट के बाद ये ठंडा हो चुका है। अब डाल लेते हैं इसको एक कांच के जार में। इस तरह से मैंने लिया है कांच का जार, साफ सुथरा कर ले इसको भी और इसमें डाल लेते हैं हम एक दो और चीज़ें। ये है दोस्तों हरा धनिया। हरा धनिया जो है वो आपके गले को सही रखेगा, इम्यून सिस्टम को मजबूत करेगा, साथ ही साथ पानी का भी स्वाद बेहतर बनाएगा और भी बहुत सारे फायदे मिलते हैं धनिए से। जिन लोगों को थायराइड है दोस्तों वो भी इस पानी का सेवन कर सकते हैं। अब ये धनिए की पत्तियां हमने धो लेनी है साफ पानी से। साफ पानी से धोकर आपने इस जार में डाल लेनी है। और यहाँ पर हम ले रहे हैं थोड़ी सी सोया की पत्तियाँ यानी Dill लीव्स। इनको भी हम धो लेते हैं, थोड़ा सा धोकर आपने जार में डालना है और ऊपर से ये पानी डाल लेना है। अब दोस्तों इस पानी का आपने सेवन करना है। पानी का कब कब सेवन करना है, आप दोस्तों इस पानी को दो टाइम सेवन कर सकते हैं। यानी एक गिलास भरा आपने इसमें से और इसका सेवन कर लीजिए। सेवन कब करना है? एक तो आप सुबह खाली पेट सेवन कर लीजिए इसका, और एक आप शाम को छः बजे के करीब सेवन कर सकते हैं, यानी खाना खाने के पहले, एक घंटा पहले आपने इसका सेवन करना है। दोस्तों, यदि आप इसका सेवन करते हैं ना तो आपका लीवर स्वस्थ हो जाएगा, लीवर में कोई भी गड़बड़ी नहीं होगी। भूख आपको ठीक से नहीं लगती तो आपकी भूख सही हो जाएगी, आपके अंदर मोटापा है वो सही हो जाएगा। और ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपकी cold कफ को सही करेगा, यानी कितना पुराने से पुराना आपको कफ जमा है अंदर, यानी जितनी भी पुरानी कफ आपके अंदर है वो सारा ये निकाल देगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने ये ड्रिंक बनानी है घर पर और इसको पीना है। जब आप पिएंगे इसको दोस्तों, तीन दिन के प्रयोग से दोस्तों आपको असर नज़र आएगा, बहुत ही बढ़िया हेल्थ हो जाएगी आपकी जब आप इस पानी को यूज़ करेंगे। और एक और चीज़, जिन लोगों को डायबिटीज़ है दोस्तों वो इसमें कुछ नहीं मिलाएंगे, बस एक गिलास पानी का भरा और पी लिया। और जिन लोगों को डायबिटीज़ नहीं है या फिर ऐसे नहीं पी सकते तो वो क्या करेंगे, एक चम्मच इसमें शहद मिला लेंगे। यहाँ पर दोस्तों शहद भी आपने शुद्ध लेना है, मिलावटी शहद बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपने शहद भी इसमें घोल लेना है अच्छी तरीके से। जब ये आपका शहद घुल जाएगा तो ये पीने में इतना स्वाद लगेगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते। तो इस तरीके से दोस्तों आप ये ड्रिंक घर में बनाएं और अपने लिए फ़ायदा उठाएं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही एक और रेमेडी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।